हेलो मित्रों, जय माता दी। मित्रों, आज की इस वीडियो में हम बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक पर बात करने वाले हैं, तो इस वीडियो को बिल्कुल भी मिस ना करें और इसे अंत तक ज़रूर देखिए। चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, आपकी जानकारी के लिए बता दें कि आज की इस वीडियो में हम आपको एक ऐसी औरत के बारे में बताने जा रहे हैं जो कि आपकी राशि के लिए सबसे बड़ा खजाना है। जी हाँ दोस्तों, इस नाम की औरत आपकी राशि वालों से सच्चा प्यार करती हैं और यह महिला आपके लिए बहुत ही ज़्यादा लकी है और यह आपको करोड़पति भी अरबपति भी बना सकती हैं। जी हाँ, आज इस वीडियो में हम आपको उन व्यक्तियों के नाम के साथ-साथ उनकी राशियां भी बताएंगे जो कि आपकी राशि वालों से सच्चा प्रेम करती हैं। और यदि ऐसे लोग या कहीं ऐसी औरत आपको अपनी ज़िंदगी में मिल जाए तो आपको ऐसे भी बताएंगे कि अगर आप महिला हैं तो अगर ये मर्द अभी आपको मिल जाए तो आपको अपने इनका साथ बिल्कुल भी नहीं छोड़ना है। दोस्तों, यह कुछ ऐसे लोग हैं जिनका अगर आपके साथ मिल जाए तो आपकी ज़िंदगी स्वर्ग बन जाएगी। आपके जीवन में चल रही जो भी परेशानियां, कष्ट और संकट जो आप काफ़ी पिछले समय से झेल रहे थे वह सब धीरे-धीरे खत्म हो जाएगा। दोस्तों, अगर आपको आपके जीवन में परेशानियों का सामना करना पड़ रहा था, अगर आपका पार्टनर, अगर आपका जीवन साथी इस राशि का है तो यकीन मानिए कि आप सबसे ज़्यादा भाग्यशाली इंसान हैं, क्योंकि दोस्तों यह लोग आपके जीवन में सच्चा प्रेम करने के साथ-साथ आप पर सच्चा विश्वास भी करते हैं। इसलिए दोस्तों, आज की यह वीडियो आप लोगों के लिए बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण, बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट और ज़रूरी रहने वाली है। इसलिए दोस्तों, आज की इस वीडियो को बिल्कुल भी मिस न करें और इसे शुरू से लेकर अंत तक ज़रूर देखें, तभी आपको यह वीडियो समझ में आएगी। और दोस्तों, आपसे बस छोटी सी विनती है कि आप इस वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें और कमेंट बॉक्स में सच्चे दिल से जय शनिदेव भी ज़रूर लिख दें। इससे भगवान शनिदेव का आशीर्वाद आप पर और आपके परिवार वालों पर निरंतर बना रहेगा। और मैं जो भी आपको बताऊं उसे आप अपने जीवन में, अपने डे टू डे लाइफ में ज़रूर देखिएगा कि क्या आपके साथ ऐसा हो रहा है। अगर हो रहा है तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर बोलिएगा कि मैं सच कह रहा हूं या झूठ। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, आपको हम बताना चाहेंगे कि आपके साथ अक्सर ऐसा देखा गया है, यदि आपका सब कुछ अगर चला भी जाए तो सब कुछ तहस नहस हो जाए, टूट जाए, बिखर जाए, आप लोगों पर अपना आत्मविश्वास, अपना आत्मविश्वास कभी नहीं खोते हो। आप लोग अगर कोई काम करने की ठान लें तो फिर आप लोग चैन से नहीं बैठते। आप लोग थोड़े जिद्दी किस्म के व्यक्ति होते हैं और आप उसे काम को, यानी जो भी काम आपने ठान लिया है उसे आप पूरा करके ही छोड़ते हैं। दोस्तों, आपकी राशि वाले जो लोग होते हैं वो अगर किसी से सच्चा प्रेम करते हैं, सच्चा प्यार करते हैं और अगर आप किसी से करने लग जाते हैं तो ऐसे में आप लोग इस तरीके से प्यार में पागल हो जाते हैं कि आप अपने पार्टनर की छोटी से छोटी बात को भी अपने दिल पर लगा लेते हैं। काफ़ी इमोशनल भी होते हैं, आपके अंदर होता है इमोशनल भी आप काफ़ी अंदर से होते हैं और बहुत ही ज़्यादा आप भावुक किस्म के व्यक्ति हैं। छोटी-छोटी बातों को आप लोग अपने दिल पर लगा लेते हैं। कुछ ऐसी बातें भी होती हैं जो चाहकर भी आप भूला नहीं पाते हैं। दोस्तों, आपके अंदर यह क्वालिटी देखी गई है कि आप लोग कोई भी काम वो निस्वार्थ भाव से करते हैं, लेकिन दोस्तों आपको बुरा तब सबसे ज़्यादा लग जाता है जब कोई दूसरा व्यक्ति आपको अपने अपना समझकर उसके लिए सब कुछ किए हो और वही इंसान आपकी रिस्पेक्ट ना करे, आपकी फीलिंग्स को हर्ट करे और आपको कुछ भी ना समझे। ऐसे भी बहुत से लोग होते हैं जो आपसे अपना मतलब निकल निकलते ही और आपका इस्तेमाल करने के बाद आपको छोड़ देते हैं। यानी कि जब उनका मतलब आपसे निकल जाता है तब वह आपसे किनारा कर लेते हैं। दोस्तों, बताना चाहेंगे कि अपने सब कुछ किया भी आपको ठुकराया भी जाता है, आपके पर आपसे किनारा कर जाए और फिर भी आपसे बात करना बंद कर दें, आपको इग्नोर करने लग जाएं। दोस्तों, आपकी प्रेम भरी ज़िंदगी में जो है वो रूठने और मनाने में भी अभी तक चली गई है। लोगों को रूठने और मनाने में ही आपकी ज़िंदगी अभी तक चली गई है। आपके साथ ऐसा होता है कि एक तरफ से आपको किसी एक प्रॉब्लम से निकलते ही दूसरे कोई प्रॉब्लम आपके जीवन में आकर खड़ी हो जाती है। आप बताइए मुझे कमेंट में, क्या मैं ये सब गलत बोल रहा हूँ? क्या आपके साथ ऐसा सब कुछ नहीं हो रहा है? आप अपनी राय हमें कमेंट बॉक्स में लिखकर ज़रूर बताएं। और दोस्तों, आप लोगों को वैसे तो खुशियों की कोई कमी नहीं होती है, क्योंकि आपका भगवान ही इतना बड़ा है कि वह आपको सब कुछ जो आपकी ज़रूरत की चीज़ें हैं वह सब आपको आपका ईश्वर पहले से ही दे देता है। लेकिन दोस्तों, प्यार के मामले में जिसे आप लोग उम्मीद लगाए बैठी हैं वे लोग ही आपको किनारा कर देते हैं और ऐसे एक बार नहीं बल्कि बार-बार आपके साथ ऐसा ही होता है। मानो कि आप लोग प्रेम के लिए, सच्चे प्रेम के लिए बने ही ना हो। लेकिन दोस्तों, ऐसा आप अपने दिमाग से निकाल दीजिए। आपको मैं बता दूं कि हमेशा एक ज़िद्दी व्यक्ति ही इतिहास रचते हैं और आपकी राशि वाले तो जिद्द से भरे होते हैं। ज़िंदगी में आपके पास जितनी परेशानियां आए, दुख आए, टेंशन आए, अपने हर एक मुश्किल समय का सामना डट कर करने और हिम्मत न हारने की एक जीत आपके अंदर ज़रूर होती है और आप किसी भी चीज़ को पाने के लिए उम्मीद नहीं, जिद रखते हैं और यही आदत आपको दूसरों से अलग बनाती है।
दुश्मनों की चोट तो आप खुशी खुशी सह लेते हैं, लेकिन आप तब बहुत टूट जाते हो जब कोई आपका अपना आपको चोट पहुंचाता है। दोस्तों खैर जो हो चुका सो हो चुका, अब आने वाले समय में आपको बहुत ज़रूरी चीज़ों का ध्यान रखना है। और दोस्तों उसमें सबसे ज़रूरी और पहली ये आती है कि अब आप लोगों के ऊपर बहुत ज़्यादा भरोसा नहीं करनी है। जी हाँ दोस्तों, अब आप लोग हमेशा लोग चुनने में गलती कर देते हो और बाद में पछताते हो। दोस्तों यदि आप लोग सिंगल हैं, यदि आपकी शादी हो चुकी है या फिर यदि आपकी शादी किसी से होने वाली है, तो दोस्तों ऐसे में आपको वह कौन से व्यक्ति हैं या कहें वो कौन से नाम की औरत है, वह कौन सी महिला है, वह कौन सी नाम के लोग हैं जिनसे आपको जुड़ना है, जिससे रिश्ता बनाना है, वह आपके लिए अच्छा रहेगा। यहाँ पर दोस्तों सिर्फ विवाह की बात नहीं हो रही है, आप अपने मित्र, अपने करीबी मित्र भी इस तरीके से चुन सकते हो। दोस्तों सबसे पहली चीज़ आपकी जानकारी के लिए हम बता दें कि आपकी राशि वालों को औरत या यह स्त्री की सुंदरता को देखकर विवाह नहीं कर लेना है। जी हाँ दोस्तों, आपको यह बात समझनी होगी कि स्त्री की सुंदरता को लेकर अगर विवाह का निर्णय आपने लिया है तो यह आपके लिए निश्चित रूप से ही बड़ी भूल साबित हो सकती है। जी हाँ, हम आपको बताना चाहेंगे कि विवाह के लिए सबसे ज़रूरी है बाहरी खूबसूरतों के मुकाबले गुणों का और गुण का ध्यान रखना। वही इसके विपरीत जो भी अपने जीवन साथी का चुनाव करते हैं, वो अगर जीवन साथी का चुनाव करते समय इन बातों का ध्यान अवश्य देना चाहिए। आपको हम बत, यह बताना चाहेंगे कि आप लोग हमेशा ऐसी महिला से आपको विवाह करना चाहिए जो आप अपनी स्वेच्छा से विवाह करने के लिए तैयार हो। यानी कि दोस्तों आपको बता दें कि जोर ज़बरदस्ती से किया गया विवाह आगामी भविष्य में काफ़ी समस्याएं, शिकायतें उत्पन्न कर सकता है। यह बात आप भी जानते हो। और दोस्तों वैवाहिक जीवन में यह निर्णय आपकी समस्याएं भी खड़ी कर सकता है। इसलिए दोस्तों अगर कोई महिला आपसे बहुत ज़्यादा प्रेम करती है और वह आपकी बहुत ज़्यादा परवाह करती हैं, तो दोस्तों ऐसे में उसे महिला का आपको साथ कभी नहीं छोड़ना चाहिए। भविष्य में भी अगर वह स्त्री झगड़ा भी करे तो उसे आपको नहीं छोड़ना चाहिए। परिवार की खुशियों की प्रवाह होती है उस औरत को। इसलिए दोस्तों ऐसी स्त्रियां व्यक्तियों को कभी उदास और निराश नहीं देख सकती। यहाँ पर दोस्तों एक बात आपको मैं बता दूं कि पुरुष के साथ साथ स्त्री को भी धर्म कर्म के प्रति आस्था रखनी चाहिए। जी हाँ दोस्तों, हम आपको बता दें कि ज्योतिष शास्त्र के अनुसार आप जिस महिला से विवाह करने जा रहे हो तो आपको सबसे पहले यह देखना चाहिए कि वह स्त्री धर्म कर्म के में आस्था रखती है या फिर नहीं। व्यक्तियों को ऐसी स्त्रियों पर विश्वास करना चाहिए जो कि आप अपने माता-पिता को देखें। जी हाँ दोस्तों, दरअसल स्त्रियों के मन में यह भाव रहता है कि उसका पति उसके पिता के समान ही उसका ख्याल रखे और दोस्तों ऐसी स्त्रियां भविष्य में आपको कभी भी धोखा नहीं देंगी। जी हाँ दोस्तों, सबसे ज़रूरी बात आपको यहाँ पर यह समझनी चाहिए कि आप चाहे कितने भी सुंदर क्यों ना हो, लेकिन इस हमेशा ऐसी स्त्री से विवाह आप करें जिसके लिए आपका स्वभाव सबसे ज़्यादा महत्व रखता हो। जी हाँ, आपको बता दें कि क्योंकि उम्र बीत जाने पर सुंदरता तो कम हो ही जाएगी, फिर सुंदरता पर मिटने वाली स्त्रियां आपसे कटने लगेंगी, उसका मुंह बंद हो जाएगा। लेकिन दोस्तों, जिस स्त्री को आपके स्वभाव से प्रेम होगा वह आजीवन आपसे प्रेम करेगी। और दोस्तों, इसी के साथ हमेशा इस स्त्री से विवाह करना चाहिए जो किसी न किसी से प्रेम संबंध में पहले से ना जुड़ी हो, क्योंकि अगर आप दबाव डालकर भी या फिर जोर ज़बरदस्ती से भी उसके साथ विवाह कर लेते हैं तो ऐसे स्त्री का मन अपने प्रेमी की ओर ही रहेगा और वह पूरे मन से अपने पति के साथ नहीं जुड़ पाएगी। इसलिए दोस्तों, ऐसी स्त्री से विवाह करने से पहले उसकी मर्जी आपको ज़रूर जान लेनी चाहिए। और दोस्तों, एक बात आपको यहाँ पर बतानी होगी, समझनी होगी कि जिस स्त्री को किसी पुरुष से प्रेम हो और वो उसकी परवाह करती हो तो ऐसे पुरुष को कभी भी उस स्त्री का साथ नहीं छोड़ना चाहिए। उसके साथ जो है, चाहे भविष्य में कितना भी लड़ाई झगड़ा क्यों ना हो, वाद विवाद क्यों ना हो, लेकिन दोस्तों उस स्त्री का प्रेम उस जो है बहुत ही खुशहाली आपको देगा और ऐसी स्त्री से विवाह करना उत्तम रहेगा। दोस्तों, अगर हम यहाँ पर नाम की बात करें कि वह कौन सी नाम की महिला है या वह कौन से नाम की औरत है जो आपकी ज़िंदगी बदल सकती है, जो आपके लिए सबसे ज़्यादा लकी साबित होगी, तो आपको हम बता दें कि जिस औरत के साथ का नाम का पहला अक्षर है A L I I N A G या फिर एस है, तो इन सारे नाम की महिला आपके लिए बहुत ही ज़्यादा लकी है या फिर हम कहें कि सर्वश्रेष्ठ साबित होगी। अगर हम यहाँ पर बात करें पुरुष की, तो आपको बता दें कि जिस लड़के का नाम भी अक्षर यानी कि बी सी एम एन या फिर टी से शुरू होता है, तो ऐसे नाम के लड़के आपके लिए काफ़ी ज़्यादा लकी और सर्वश्रेष्ठ साबित होंगे। दोस्तों, आपसे अनुरोध है कि आप कमेंट बॉक्स में सच्चे दिल से जय शनिदेव, जय माँ भद्रकाली ज़रूर लिख दें और वीडियो को लाइक और शेयर अवश्य कर दें। जय माँ विंध्यवासिनी।